Good morning student, we are starting fourteen chapter अनोखा इलाज। बच्चों, कहा जाता है कि तंदुरुस्ती हज़ार नियामत के समान है। यदि व्यक्ति स्वस्थ है तो वो सबसे ज़्यादा सुखी है। यदि स्वास्थ्य ठीक है तो व्यक्ति हर कार्य को उमंग और उत्साह के साथ करता है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए संतुलित आहार के साथ साथ व्यायाम और शारीरिक श्रम भी आवश्यक है। इस पाठ में भी एक सेठ की कहानी है। सेठ जी खाते तो अधिक हैं पर परिश्रम नहीं करते, इसी कारण उन्हें बीमारियों ने घेर रखा है। इस इसमें एक अनोखा इलाज हकीम ने किया है। इस सेठ गरीबदास, इसमें एक सेठ हैं और जिनका नाम गरीबदास है। उनके पास बहुत सारा धन है और बहुत सी अचल संपत्ति है। सेठ जी के पास सारी सुख सुविधाएँ उपलब्ध हैं, लेकिन फिर भी वो बहुत दुखी हैं क्योंकि उनका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता। बहुत से हकीम डॉक्टर उनका इलाज कर चुके हैं, परंतु सेठ जी जो है वो सही नहीं हो पाते हैं। एक दिन सेठ जी ने ये घोषणा करवा दी कि जो भी उनका इलाज करेगा वो उसको वह मुंह मांगा इनाम देंगे। सेठ जी के पास एक बूढ़े हकीम आते हैं, उनकी नब्ज़ देखते हैं और सेठ जी की जांच पड़ताल करते हैं। फिर हकीम साहब कहते हैं कि सेठ जी, मैं आपका इलाज तो कर दूंगा, लेकिन अगर आप लेकिन आप मैं जैसा कहूँगा आपको वैसा करना पड़ेगा। आपको वही नियम फॉलो करने पड़ेंगे जो मैं आपको बताता हूँ। सेठ जी ने कहा कि ठीक है, मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसा आप कहेंगे मैं वैसा करूँगा। तो हकीम जी एक दिन सेठ जी को बहुत दूर, घर से बहुत दूर कहीं लेकर जाते हैं और उनको एक कमरे में बंद कर देते हैं सेठ जी को। और सेठ जी के पैर में चप्पल भी नहीं होती है। कमरे का फर्श बहुत ज़्यादा गर्म होता है और सेठ जी जब उस गर्म गर्म फर्श को सह नहीं पाते हैं और जब उनके नंगे पैर जैसे ही सेठ जी उस कमरे में घुसते हैं, हकीम जी फुर्ती से उस कमरे की कुंडी को बंद कर देते हैं। अब कमरे के फर्श तवे की तरह तप रहा होता है और सेठ जी नंगे पैर उस कमरे पर, उस फर्श पर खड़े भी नहीं हो पाते हैं। इसके कारण सेठ जी उछलने कूदने लगते हैं और बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगते हैं। कोई जैसे शरारती बच्चा यदि सेठ जी के मोटे थुलथुले शरीर को इस प्रकार उछलता कूदता देखता तो हंसते हंसते लोटपोट हो जाता। इस प्रकार लगभग एक घंटे तक सेठ जी उछलते कूदते रहते हैं और पसीने से लथपथ हो जाते हैं। पूरे एक घंटे के बाद उस कमरे का दरवाज़ा खोला जाता है और सेठ जी पसीने से लथपथ बदहवास होकर बाहर से निकलते हैं।
और उन हकीम जी पर बहुत गुस्सा होते हैं। तब सेठ जी, तब हकीम जी कहते हैं कि आप अच्छी खुराक तो लेते हैं पर शारीरिक श्रम बिल्कुल नहीं करते, व्यायाम नहीं करते, यही आपकी बीमारी का मेन कारण है। यदि आप कम खाएँ और नियमित रूप से व्यायाम व योगासन करें तो शीघ्र ही स्वस्थ हो जाएँगे। थोड़ी देर बाद सेठ जी का भी गुस्सा शांत हो जाता है, उन्होंने वह बात समझ में आ जाती है। इसलिए बच्चों, इस कहानी में से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें अपने खान पान के साथ साथ शारीरिक श्रम और व्यायाम पर भी ध्यान देना चाहिए। Thank you. बिल्कुल नहीं करते, व्यायाम नहीं करते, यही आपकी बीमारी का मेन कारण है। यदि आप कम खाएँ और नियमित रूप से व्यायाम व योगासन करें तो शीघ्र ही स्वस्थ हो जाएँगे। थोड़ी देर बाद सेठ जी का भी गुस्सा शांत हो जाता है, उन्होंने वह बात समझ में आ जाती है। इसलिए बच्चों, इस कहानी में से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें अपने खान पान के साथ साथ शारीरिक श्रम और व्यायाम पर भी ध्यान देना चाहिए। Thank you.